Hello friends, good morning. Home terrace gardening में आपका स्वागत है। अभी विंटर का मौसम चालू हो गया है, सब्जियाँ का मौसम आ गया है, तो हमें सब्जियाँ तो लगाना है, उसके लिए हमें मिट्टी की बहुत गरज पड़ती है। तो मिट्टी आजकल तो बहुत प्रॉब्लम हो रही है, अच्छी मिट्टी मिलना भी बहुत ही होती है, तो हमें तो मिट्टी चाहिए है। तो हमें क्या करना है, अच्छी मिट्टी के लिए हमें आ, कैसे उस पर अच्छी मिट्टी रहेगी, क्वालिटी अच्छी रहेगी, तो हमें लास्ट ईयर के जो आ, गमले रहते हैं, जैसे मैंने अभी इसी के लास्ट ईयर में एक गमला, इसमें बहुत सारी पालक लगी थी, शायद मेरे पुराने जो व्यूवर्स हैं उनको पता होगा, मैं काफ़ी इसमें सब्जियां लगाई थी, तो उसमें मैं पूरा सब्जियां निकाल दी है। अभी विंटर के मैंने कुछ पालक डाले हैं, देखिए अभी सीड्स निकलना चालू हो गए हैं। तो इसी मिट्टी से मैंने कैसे फिर से उसको मिट्टी को रेडी करके ये किया है, उसको sterilize किया है, sterilization बोलते हैं उसको। तो हमें जो पुरानी मिट्टी रहती है उसमें बहुत कीटाणु रहते हैं, bacteria रहते हैं और उसमें खरपतवार रहते हैं, जो रूट्स रहते हैं पुराने सब्जियों के, तो हमें उसको कैसे करना है। तो यहाँ देखिए मैंने कुछ मिट्टी को यहाँ धूप में सुखाने के लिए रखी है। देखिए इसमें कितने सारे रूट्स है, bacteria रहता है, कीड़े कीटाणु रहते हैं, तो हमें इसको रोग मुक्त करना है, क्योंकि हम मार्केट से जो भी सब मिट्टी लाती है वो ज़रूरी नहीं अच्छी रहेगी, उसमें से अच्छे से फल सब्जियाँ बीज निकलेंगे। तो ये हमारी जो मिट्टी रहती है उसमें बहुत सारा खाद रहता है, हमारा किचन कंपोस्ट से हमने बनाया है ये पूरा। इसमें सॉइल बहुत कम है, लेकिन इसमें कंपोस्ट से इतनी सॉइल दिख रही है। तो इसको हमें अच्छी क्वालिटी, अच्छे गुणवत्ता कैसे देना है, तो हमें दो तीन दिन अच्छी से धूप में इसको सुखाना है, sterilize करना है। तो धूप के वजह से क्या होगा, हीट के वजह से उसमें जो bacteria रहती है वो सब निकल जाते हैं और क्वालिटी भी अच्छी बन जाती है धूप के वजह से। तो इस तो बाद में हम लोग इसे मिट्टी से आ, हम पेड़ पौधे लगा सकते हैं। अभी मैंने आपको जो एग्जांपल दिया था पालक का, वो देखिए तीन चार दिन हो गए मैंने पालक डाले, उसके रूट्स भी आए हैं। तो मिट्टी हमारी ज़रा अच्छी रहेगी तो हमारा पेड़ जो भी हम लोग सीड्स डालेंगे वो सभी निकलेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने ऐसी मिट्टी बना के यहाँ पे डाली छोटे से पॉट में, तो देखिए सभी सब्जियाँ इसमें निकल गई, पालक निकल गई है और भी कुछ धनिया भी निकल गया है, जबकि धनिया को भी टाइम लगता है। ये देखिए धनिया मैंने ऐसे डाल दिया था, ये धनिया भी निकल गया है। और यहाँ देखिए, यहाँ भी न्यू सब छोटे-छोटे जो सीड्स दिख रहे हैं, ये अभी कुछ दिन, दो तीन दिन पहले ही डाले हैं, तो ऐसे अच्छा रिजल्ट आ। यहाँ देखिए बंच में एक फ्लावर्स गिरा है, वो देखिए फ्लावर्स सभी निकले हैं छोटे-छोटे पौधे। तो हमें पहले मिट्टी अच्छी बनाना है, तभी हमारे पेड़ पौधे ऐसे जो भी हम लोग सीड्स डालते हैं तो सब निकलते हैं। तो उसको हम पहले तीन चार दिन तक अच्छे से धुपाई, धूप में सुखाइए, वो गर्म, गर्मी से वो सब बैक्टीरिया मर जाते हैं और अपनी सॉइल की क्वालिटी भी अच्छी हो जाती है और पेड़ पौधे के लिए बहुत बढ़िया रहता है। तो मेरा वीडियो अच्छा लगे, लाइक share सब्सक्राइब ज़रूर करिए। हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने वही सॉइल को ये करके न्यू बॉक्स तैयार किए हैं। कल ही मैंने इसका वीडियो अपलोड किया था, मैंने कैसे भरा है, कैसे किया है, ये देखिए। नीचे मैंने पूरा किचन कंपोस्ट ये सब डाल के अभी देखिए इसको अच्छे से मैंने धूप में कल पूरा धूप लगा है, इसमें जो भी बैक्टीरिया रहेगा कुछ भी रहेगा वो सब ये हो जाएगा। अब इसके बाद मैं और इसमें सॉइल डालूंगी और अच्छे से बीज लगाऊंगी। विंटर का पालक है, मेथी है, तो यही बहुत बढ़िया इसमें से निकलेगा जो अभी मैंने जो दिखाया है। तो आप भी ऐसे ही करिए, बहुत बढ़िया। और सॉइल का भी यूज़ हो जाएगा लास्ट ईयर का, बहुत बढ़िया। तो ज़रूर करिए ये।